हाल ही में WhatsApp ने अपनी privacy policy में बदलाव किया। इसके बाद ही सवाल उठने लगे कि आपका डेटा कितना सुरक्षित है, आपके personal chat, email, call recording कौन सुन और पढ़ सकता है, ये सवाल उठा। क्या पुलिस ऐसा कर सकती है? क्या इस डेटा को पब्लिक में जारी किया जा सकता है? क्या कोर्ट में इनको सबूत माना जाता है? आपके तमाम सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात कॉल डिटेल के रिकॉर्ड की। दो लोगों के बीच कब कब और कितनी देर तक बातें हुई, इसके रिकॉर्ड को CDR यानी कॉल डिटेल रिकॉर्ड कहा जाता है। इसमें टाइम होता है, ड्यूरेशन होती है और साथ में लोकेशन भी होती है। इसमें कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होती है, यानी आप अपने मोबाइल से जो बातचीत करते हैं उसको टेलीफोन, इसको टेलीकॉम कंपनियां सेव नहीं करती हैं। एक दूरसंचार कंपनी से जुड़े कर्मचारी ने नाम नहीं छापने की शर्त पर कहा कि कंपनियां पुलिस को केवल CDR ही उपलब्ध करवा सकती हैं, लेकिन दो व्यक्तियों के बीच की बातचीत को कहीं किसी तरह रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। अब सवाल कि क्या पुलिस बातचीत रिकॉर्ड कर सकती है? इंडियन टेलीग्राफ एक्ट अठारह सौ पचासी के सेक्शन पाँच ब्रैकेट में दो के मुताबिक केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के पास फोन टैपिंग का अधिकार है। देश के सुरक्षा, अखंडता आदि के लिए सरकारें चाहें तो किसी का फोन टैप करवा सकती हैं। इसके लिए लिखित दस्तावेज जारी किए जाते हैं, जिनके आधार पर पुलिस के सक्षम अधिकारी दूरसंचार कंपनियों से बात करके रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह सौ पचासी की धारा 25 और 26 के तहत अवैध रिकॉर्डिंग इंटरसेप्शन पूरी तरह से गैरकानूनी है। ऐसा करने पर तीन साल की जेल और जुर्माना दोनों हो सकता है। वहीं दूरसंचार सेवा कंपनियों का भी ये उत्तरदायित्व है कि उनके नेटवर्क में कोई सेंधमारी ना कर सके, कहीं किसी तरह अवैध इंटरसेप्शन ना हो सके। ये जिम्मेदारी टेलीकॉम कंपनियों की ही है। दिल्ली हाईकोर्ट के अधिवक्ता पुष्पेंद्र सिंह तोमर कहते हैं, निजता का अधिकार संविधान के द्वारा दिया गया अधिकार है। संविधान के अनुच्छेद 21 में इसके बारे में विस्तार से बताया गया है। अगर बिना इजाजत आपका फोन टैप किया गया है तो आप कोर्ट में केस दायर कर सकते हैं। अब बात की social media, चैटिंग ऐप और ईमेल कितने सुरक्षित हैं। एडवोकेट आलोक शर्मा के मुताबिक जो जानकारी आप पब्लिक करते हैं उसकी जिम्मेदारी पूरी तरह आपकी है। आप अपनी फोटो शेयर करते हैं तो वो आपकी ही जिम्मेदारी है। पुलिस के जांच अधिकारी सबूत जुटाने के लिए लैपटॉप, मोबाइल आदि को जब्त कर सकते हैं। यूपी पुलिस के sub inspector Karamveer cyber expert के रूप में पहचान रखते हैं। उन्होंने बताया कि WhatsApp आपसे जितना भी डेटा मांगता है, जिन चीज़ों को भी आप अकाउंट बनाने के लिए मुहैया करवाते हैं, वो सभी सूचनाएं लीगल एजेंसी के साथ साझा की जा सकती हैं। उन्होंने बताया, जितनी सूचनाएं अकाउंट बनाने के लिए आपसे मांगी जाती हैं, जितनी तरह की परमिशन मांगी जाती हैं, वो सभी लीगल एजेंसी के साथ साझा की जा सकती हैं। आज की तारीख में तकनीक की दुनिया में कोई कार्य संभव नहीं है। WhatsApp अभी तक पर्सनल स्टोरेज पर चल रहा था, डेटा गूगल ड्राइव पर सेव होता था, वो सेंट्रलाइज नहीं था। अगर आपका WhatsApp वन ड्राइव या गूगल ड्राइव से अकाउंट जुड़ा हुआ नहीं है तो एक लोकल बैकअप भी बनता है। कोई कंपनी तब तक आपके डेटा में झांक नहीं सकती जब तक कि वो सेंट्रलाइज ना हो।
उन्होंने बताया कि अगर डेटा क्लाउड पर है तो उसका एक्सेस संबंधित कंपनी के पास है, उसको कंपनी देख सकती है, संरक्षित कर सकती है। क्या कोई अप, आपकी निजी चैट पढ़ सकता है? आप सवाल ये। इसके जवाब में कर्मवीर कहते हैं कि आज आईटी का युग चल रहा है, सॉफ्टवेयर के माध्यम से सब कुछ संभव है, लेकिन वो महंगे सॉफ्टवेयर हैं, आम आदमी की पहुंच से बहुत दूर है। हालांकि वो कहते हैं कि लोगों को लगता है कि उनके फ़ोन सुने जा सकते हैं या चैट पढ़ी जा सकती है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। वो हंस कर कहते हैं कि मैं भी चाहूँ तो भी ऐसा नहीं कर सकता। अब सवाल कि क्या पुलिस जांच के दौरान मिले डेटा को सार्वजनिक कर सकती है? हमने सीनियर साइबर एक्सपर्ट अनुज अग्रवाल से बात की और उनसे समझना चाहा कि निजता का अधिकार कहां तक काम करता है। साथ ही हमने उनसे WhatsApp पर डेटा सुरक्षा को लेकर भी सवाल किए। उन्होंने बताया, कोई चीज़ अगर जांच के दौरान पता चलती है तो उसे पब्लिक डोमेन में नहीं डाला जा सकता है। यह प्रोटेक्टेड भी है सेक्शन बहत्तर साइबर एक्ट में। अगर जांच के दौरान पुलिस को कोई जानकारी मिलती है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के रूप में तो इसको वो डिस्क्लोज नहीं कर सकते। जहां तक सवाल प्राइवेसी का है, WhatsApp के संदर्भ में तो समझिए कि वो एक कॉमर्शियल प्लेटफॉर्म है और जो ऐसे प्लेटफॉर्म होते हैं वो विज्ञापन आदि पर आधारित होते हैं। आपकी पर्सनल जानकारी ही सोशल और चैटिंग ऐप की कमाई का माध्यम है। अब सवाल कि क्या पुलिस लैपटॉप, मोबाइल आदि जब जब्त करती है तो इसके लिए कोर्ट के आदेश की ज़रूरत होती है? इस पर अनुज अग्रवाल कहते हैं, इसमें कोर्ट के आदेश की ज़रूरत नहीं है। सीआरपीसी और आईटी एक्ट में पुलिस को ये अधिकार है कि किसी केस की जांच के दौरान वो इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज जमा करे, वो हर हद तक जानकारी में घुस सकती है और उसकी पड़ताल कर सकती है। जो लिमिटेशन है वो शेयरिंग पर है। जिस जांच के लिए इन चीज़ों को लिया गया है उसी जांच को ही किया जा सकता है। ऐसे में कुछ पर्सनल चीज़ें उन्हें दिखेंगी, लेकिन वो उसे इग्नोर करके जांच को ही आगे बढ़ाएंगे। उन चीज़ों को देखने के बाद पब्लिक को बयान देना, मीडिया में चीज़ें उपलब्ध करवाना निजता का हनन माना जाएगा। अनुज बताते हैं कि पुलिस के पास ऐसी तमाम तरकीबें हैं जिनके जरिए वो हर तरह के डेटा को एक्सेस कर सकती है। डिलीट हो चुके डेटा को भी रिकवर किया जा सकता है। यूपीएससी पाठशाला के एजुकेटर अतुल जैन कहते हैं, संविधान का आर्टिकल बीस तीन कहता है कि आपको आपके डिफेंस का अधिकार है, आपको खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। आपसे ऐसा डेटा नहीं मांगा जा सकता जिससे आप खुद फंस जाएं। आपको अपने खिलाफ सबूत या गवाही के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। जांच के दौरान पुलिस इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों को जमा कर सकती है, लेकिन चैट आदि को पब्लिक नहीं किया जा सकता है। अतुल जैन कहते हैं कि अगर आप कानून के खिलाफ कोई काम कर रहे हैं तो निजता का अधिकार आपको नहीं दिया जा सकता है। किसी भी मूल अधिकार की सीमाएं होती हैं। भारत में अस्पृश्यता के खिलाफ अधिकार को छोड़कर कोई अधिकार पूर्ण नहीं है। आर्टिकल सत्रह आपका उसका कोई अपवाद नहीं है, लेकिन बाकी अधिकारों पर अपवाद हैं।
एक और सवाल मन में आता है कि क्या WhatsApp चैट को सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश किया जा सकता है? एविडेंस एक्ट 1872 की धारा पैंसठ बी के तहत WhatsApp चैट को सबूत के तौर पर पेश किया जा सकता है, लेकिन इसको एक हलफनामे के साथ पेश करना जरूरी है। इस हलफनामे में इस बात का जिक्र करना जरूरी है कि सबूत के साथ किसी भी तरह से छेड़छाड़ नहीं की गई है। जो WhatsApp चैट कोर्ट में पेश किया जाता है वो केस से संबंधित होना जरूरी है। सबूत के साथ हलफनामा लगाना अनिवार्य है। बिना हलफनामे के कोर्ट में कोई भी सबूत मान्य नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के वकील राकेश मृदुल कहते हैं, बिल्कुल WhatsApp चैट को सबूत माना जा सकता है। चेन ऑफ एविडेंस में इसकी गिनती हो सकती है। ईमेल का आदान प्रदान, facebook या अन्य किसी माध्यम पर हुई चैट को भी इसी श्रेणी में रखा जाता है। इस तरह की बातचीत को सबूत के रूप में स्वीकार किया जाता है, लेकिन ये मेन एविडेंस नहीं होते, सपोर्टिव एविडेंस होते हैं। अंत में बात करते हैं निजता के अधिकार की। संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद चौदह समानता का अधिकार, अनुच्छेद उन्नीस अभिव्यक्ति की आज़ादी और अनुच्छेद इक्कीस जीवन जीने का अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार के तहत यह अधिकार नागरिकों को मिला है। इन तीनों में अनुच्छेद 21 राइट टू प्राइवेसी के सबसे करीब है। यह अधिकार नागरिकों की व्यक्तिगत जानकारी जैसे उनका नाम, फोन नंबर, पता, उनका बायोमेट्रिक डिटेल आदि की सुरक्षा सुनिश्चित करता है। निजता का अधिकार का हनन संविधान के अनुच्छेद 21 का उल्लंघन माना जाता है। इसके तहत किसी की निजी जानकारी को सार्वजनिक करना गैरकानूनी है। Information technology act IT act 2000 की धारा बहत्तर के मुताबिक किसी व्यक्ति या कंपनी को किसी के इलेक्ट्रॉनिक डेटा को रखने की शक्ति दी जा सकती है। जिस व्यक्ति का डेटा है, बिना उसकी सहमति की उसकी जानकारी किसी और को नहीं दी जा सकती। लेकिन जांच एजेंसियों को दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर के तहत जांच के लिए किसी की निजी जानकारी हासिल करने का अधिकार है। आपके लिए जानकारी लाए थे हमारे साथी वरुण। देखते रहिए The Lallantop.
लाइफ के फैसलों पर कितना असर पड़ता है आपकी सोसाइटी, परिवार और दोस्तों के दबाव का?